सब्सक्राइब ? गुड़ अफ्रेनू स्टूडेंट्स ओनलाइन क्लास में आपका फिस्ते स्वागत है तो कल मैंने आपको एक होम टाक्स दिया था जो कि ए था इम्ड में सी आप टो बलास बी तो आप लोगोς ने क्या क्या था आप लोगों इस अ बेज दिया लेकिन चुक्त्छ यहां पर स्टेत्मेंट लिखना होगा क्या क्यों डर्द gaan इसा था, प्रिंट आउट दा एरर, प्रिंट आउट दा एरर, इन दा फोलोईं पोग्राम, इन दा फोलोईं पोग्राम, एक वेस्चन था आप लोका, ठीके, आप बहुत लोगों ने मुझे, अंसर तो बेज दिया, बहुत लोगों ने गर्बर भी पता चल गया, कि गर्बर क्या है, तो हमें इसी टाइप के questions, एक्जाम में मिल सकता है, find out the error, यहाँ पर लिखा है, print out the error in the following program, लेकिन exam में ABA हो सकता है, कि आपको पूछा जाए, find out the error, तो मुझे दिखा ही दे रहा है, कि यहाँ पर semicolon नहीं है, यहाँ पर semicolon नहीं है, यह सबको पता है, यहाँ पर एक bracket missing है, यह भी मुझे पता है, सबको, लेकिन main thing जो है, किसी ने notice नहीं किया, यहाँ पर hash include ही नहीं है, hash include iostream.h, header file ही नहीं है, यही तो मैं बार बार आपको बता रहा था, कि header file के बीना program होगा ही नहीं, मुझे header file अगर iostream.h include नहीं करूंगा, तो cout, cn क्या होगा, इसमें error आ जाएगा, क्योंकि यह जो दो है, वो कहाँ पर, कौन से library launcher में है, iostream.h में है, ठीके, तो first जो आपका लिखना होगा, statement 1 आप क्या लिखोगे, फास जो लिखोगे, आप अंसर क्या लिखोगे, आंसर लिखोगे, इस तर आंसर लिखोगे, फास जो लिखोगे, तो फास जो लिखोगे, क्या लिखोगे, दा, header file, iostream.h, अच्छी तरह से समझो, सम्झो, the header file, iostream.h, has not been included, तो फास जो पॉइंट होगा, the header file, iostream.h, has not been included, and include था, नहीं था, तो फास जो आपको लिखना होगा, the header file, iostream.h, has not been included, clear? next जो होगा, क्या होगा? next क्या देखो? मैंने, इंट मेंट लिखा, c out लिखा, scene लिखा, sum लिखा, लेकिन इसको आमने, ओपो हम यहाँ पर इंट है वी साम यहाँ पर क्या है रहो है अरो कि अब तब तक आ इसको तो डिग्लियर नहीं करेंगे तब तक आप उसको यूस्ट नहीं कर पाएंगे तो क्या लिखोगे दा वेरिबॉल्स दा वेरिबॉल्स ए भी एन साम एब नॉट है एब नॉट बी वेरिबॉल्स ए एन ए बी साम है नॉट बीडियर बिफोर यूजी नहीं किया था यूजी नहीं किया था लेकिन यहां पर यहां पर मैंने डिग्लियर नहीं किया लेकिन यहां पर यूजी कर दिया तो यह लिखना पड़ेगा तो आपने पहला एर्रों क्या विला आपको दैडर फाइल आई श्री डॉट इस था नॉट बिन इंक्लूट है ठीक है अभी तो मैंने इंक्लूट कर गिया लेकिन पहले क्या था इंक्लूट नहीं चाथ नेक्स्ट जो आए दा वेरिबूस ए एन बी साम यह नोट बीटिक लिए बिफोर यूजी दें ठीक है और थार्ट वाला क्या होगा कि एवां टु हो गया अब तिस्थरा कौन सा है क्यों पर तिस्थरा क्या हो सकता है थिस्थरा गलती है क्या है यह पर क्रण वाला क्या होगा यहाँ पर यहाँ पर मैंने सेमीकलॉन नहीं देतो सी इन एंग साम वह नोट बीन टार्मिनेटेड वाइ शेमी अब नोट बीन टार्मिनेटेड बाइ सेमी कोलोन या पर मैने सेमी कोलोन नही दिया अभी दिया कि आप उसको ठीक भी करो गया और इसमें लीखना भी बड़ेगा कि आपको फाइंड आउट करना क्या है फाइंड एरोर करना ठीक है आप क्या है और लाज वाला लिख सकते हो अब कमपाउंड यह पर एक ब्रेकट मिसिंग का पॉंपाउंड स्टेट्मेंट कि इस कि मिसिंग कि कमपाउंड स्टेट्मेंट इस मिसिंग सिंपल हो गया आपका फोग्राम इस तरह आपको करेक्शन करना है और स्टेट्मेंट भी लिखना है ठीक है क्लिया और एक चीज बाकि है कंपाउंड स्टेट्मेंट मिसिंग लिख लिए बाकि है यहाँ पर रिटर्न जीरो लेखना पड़ेगा तो क्या लिखोगे नेक्स्ट लिखो एक क्या लिखोगे इस मिसिंग और एक लिखना पड़ेगा यह पर फिफ्ट जो एरो लिखोगे इस तरह भी लिख सकते हो रिटार्ण स्टेइटमेंट इस मिसिंग इटार्ण स्टेइटमेंट इस मिसिंग अबस खत्म ठीक है मैं औरे को हूमर देता हूँ आपको इसी टाइप के आपको करना है ठीक है तो यह रहां आपका हूमर अगर दिमाग है तो आप उसको इसली कर पाऊगे दिमाग नहीं है कुछ नहीं कर पाऊगे क्यूंकि इसको करने के लिए पहले वाला वीडियो अच्छी तरह से देखो यहां पर बहुत साने मिश्टे के देखने सी पता चल जाता है लेकिन आपक यहां क्या नलत हो सकता है जिवाग लगाओ लगाओ इसका बत कर लो कि यह रहां आपका हो मार्क देखता हो कितने टाइम लगता है यहाँ पर बहुत सारे मिसिंगे मुझे आज देखता हूं कितने स्टूडेंट ने मेरे बीडियो अच्छी तरह से फोलो किया आगर प्रवाइब करो और इस तरह स्टेटमेंट लिखो गलती किया है अच्छी तरह समझो पहले ठीक है तो यह रहाँ आपका आज का हों मार्क ठीक है तो आपका चप्टर 6 कंप्लीट है आपको कुछ अगर समझ में नहीं आया तो अब मुझे बोलो अच्छी तरह से क्या प्रोल्म है क्या नहीं है चप्टर 6 का ही था आपका कंप्लीट है और मैं नूर्स प्रोवाइट करूंगा पहले आप खुछ से नूर्स बनाने की कोशिश प्रोवाइट में आपको छुखने के लिए तो समझने के लिए क्या करना है आपको समझने आऊगा मैंने क्या पर आया क्या गानी जो 7 contract में बहुत हो आज हम रुग सीखेंगे Danes 7 chap Ter में जाने पहले सीखने से पहले मुझे समझना होगा कि चप्टर 6 तक मैंने क्या पढ़ाया है जब तक आप उस बात को नहीं समझेंगे तो आप प्रोग्राम कर नहीं पाएंगे प्रोग्राम अभी तो देखो इस तो प्रोग्राम में बहुत सारे चीजे एसे हैं तो जोने वाला आज मैंने टोपिक जो पढ़ाये तो चप्टर 6 में थ्यानी कुछ नहीं यह आपका सी लिवास इतना ती कंप्लीट है आप जो मैं पढ़ाऊंगा आपको चप्टर 7 इसमें बहुत कुछ जानों के प्रोग्राम मे बहुत सारे चीजें यहां पर आएंगे ठीक है आप तक प्रेक्टिकल जब तक नहीं करेंगे तब तक आप लोगों का पॉल्लम सौब नहीं होगा पहले मुझे प्रेक्टिकल भी दिखा ना होगा लेकिन दिखाने से पहले उस से त्योर्टिकल पाट जो मैं समझाता हूं उसको अच्छी तरह समझने की कोशिश कीजिए आप लोग को स्टुडेंट्स हो जो बहुत ही अच्छे लगते मुझे से कॉंटेक्ट करते हैं और हुमर भी बस्ते हैं मैं उनको बोलता हो कि आप लोग पढ़ाई करते रहो आपको अगर कुछ समझ में नहीं भी आये ना व देखो आपको क्या लगता है कि वीडियो के नेचे आपने लिग दिया सार प्रेजन सार इसके आपने होमर्क बेसे होमर्क किस ले करते हैं खुद के लिया करते हैं खुद से अगर प्रेक्टिस नहीं करोंगे तो आप लोग कहां से सीख पाऊंगे बहुत सारी थीजिए परा रहा हूं मुझे नहीं लगता कोई भी टीचर इस तरह स्लो पराते होंगे मैं स्लोली स्लोली जा रहा हूं देखो हां सिंपल सा इक टोपिक पराया है मैंने खतम लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग जो भी परो ना वह अच्छी तरह से सीख लो एक दिन में मत आप जम उमार दे आ सबस्टाल खूश होने का बात नहीं चाहता हूं कि आप लोग अच्छे रिजाल्ट करें जब आप लोग बोलेंगे साथ मैंने इसने लेटर मार्स लाया स्टार मार्स लाया तो बहुत खूश लगा मैं रहाज को नहीं तो आज से और आपी से जो पी नाप या वीडियो क्लास में हो, किसी भी तरह में आपको समझा के करो, वो मेरा गैर, मेरा गैरेंटी है, ठीक है, तो चलो, आज इतना ही करो, ठीक है, मिलते हैं, नेक्स्ट क्लास में, ठीक यू